कौन बनेगा नीता नगर निगम के चुनाव पास आने वाले थी पूरे कानपूर शहर में टिकेट को लेकर मारा मारी शूरु थी लेकिन सबसे ज्यादा चर्चा में वाट नंबर 40 की सीट थी वो इसलिए क्योंकि इस बार वहां की सीट महिला के लिए आरक्षित थी अब सवाल ये था कि चुनाव लड़ेगा कौन इससे पहले ठाकुर साहब वहां से पारशत थे और इस बार उन्होंने अपनी पत्नी सीमा ठाकुर को टिकेट दिलवाई और ठाकुर साहब की शान के कारण सीमा जी ने 20,000 वोटों से चुनाव जीत लिया अरब बदाए हो सीमा भावी अब तो आप वोड़ की पारशत बन गई है अब तो हमारे काम आप ही करवाएंगी और यह तो सर्फ माम की पारशत बनी है वो तो महिला सेट आ गए वरना पारशत तो मुझे ही बनना था अब भले ही चेहरा इसका होगा लेकिन पावर तो मेरी ही होगी अरे वाहा भावाई साहब क्या दिमाग लगाया है आपने भी आईए आप लोग खाना लगा दिया है सब के लिए सीमा जी पारशत बन चुकी थी फिर भी उनकी एक ना चलती सारे काम ठाकुर साब खुदे संभाल लेते और जहां जरुवत परती वहां सीमा जी का अंगुठा लगवा लेते सीमा जी ज्यादा पड़ी लिखी भी नहीं थी एक दिन ठाकुर सहाब और सीमा एक प्रोग्राम में जाते हैं अरे ठाकुर सहाब आप आ गए ओहो पारशत मैडम भी आ गई है स्वागत है आप दोनों का लगता है हमारे पारशत फंड का सही इस्तमाल हो रहा है चलिए अब उद्गाटन करते हैं ये लिजे ठाकुर सहाब कैची आप ही सबसे पहले प्रवेश कीजिए सब लोग आगे निकल जाते हैं और सीमा जी पारशत होने के बावजुद भी पीछे खड़ी रह जाती हैं वो देखती हैं कि वेलकम बोर्ड पर उनका नाम है लेकिन मैला होने के कारण कोई उनका सम्मान नहीं कर रहा अगले दिन एक आदमी उनके घर आता है अर ठाकुर सहाब नमस्कार कल ना हम नोटिस किये के हमारा घर तो अवैद है और नगर निगम वाले उसे तोड़ने आ रहा है अर कुछ कीजिये न ठाकुर सहाब देखो भई मैं तो ज्यादा कुछ कर नहीं सकता पर अगर तुम सबकी जेब गर्म कर दो तो कुछ हो सकता है कुल मिलाकर चार लाक लगेंगे अर चार लाक ठाकुर सहाब अर भई मैं अपने लिए नहीं मांग रहा हूँ दरोगा है इजनेर बाबु है बड़े साब है सब को देना पड़ता है ना थोड़ा थोड़ा बोलो है मंजूर तब ही वहाँ अचानक सीमा जी आ जाती है अरे ये आप क्या कर रहे हैं पहले इनी लोगों से तो आपने वोट मांगे अब इनसे ही पैसे ले रहे हूँ अर चुप रहो तुम तुम्हारा काम है सिर्फ अंग उठा लगाना तुम वही क्या करो मुझे दूसरे काम तुम मत सिखाओ समझी और तुम ना जाओ अब पैसे लेकर आओ वरना जेसे भी किसी भी वक्त आती होगी सब कुछ ऐसे ही चलती रहता है एक दिन सीमा जी और ठाकुर साहब को एक लोकल मिटिंग में बुलाया जाता है वहाँ पर कई और अधिकारी लोग भी मौजुद रहते हैं अब मैं चाहूँगा कि ठाकुर साहब हमारे बीच दो शब्द कहें मेरे प्यारे भाई और बेहनो आज मेरा सौभागय है कि मैं आप सब की सेवा दिन रात कर पा रहा हूँ आपने मेरी पत्नी को भारी मतों से जिताया है इसलिए मैं आप सभी का शुक्र गुजार हूँ मैं आप सब से वादा करता हूँ कि हमेशा की तरह हमारे वोर्ड में किसी को कोई तकलिफ नहीं आने दूँगा सभी लोग तालिया बजाने लगते हैं अब मैं माननिय पार्षद मैडम को स्टेज पे बुलाना चाहूँगा अपने नाम को बुलाया सुनकर सीमा जी एक्दम चौंग चाती है उन्हें बिल्कुल उमीद नहीं थी कि इतनी बड़ी जगा उन्हें मंच पर बुलाया जाएगा जैसे तैसे वो मंच पर चड़ती है उपर जाती ही सीमा जी को सारी पुरानी बाते याद आ जाती है कि किस तरह उनके पती उन्हें कभी भी आगे बढ़ने नहीं देते और उनके नाम से गलत काम करते हैं वो बुलने लगती है मैं आपके वोर्ड की पार्षद सीमा हूँ आप मेंसे बहुत कम लोग ही मुझे जानते होंगे क्योंकि इससे पहले मुझे कभी ऐसा मौका ही नहीं मिला सारे मौके मेरे पार्षद पती यानि आपके ठाकुर सहाबी लेते रहे लेकिन आज ये मौका मुझे मिला है तो मैं इसे ऐसे ही नहीं जाने दूगी मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि आपके ठाकुर सहाब मेरे नाम की आड में गैर कानुनी काम करते हैं जिस पर अंगुठों के निशान मेरे होते थे इसलिए मैं अपने गलती मानती हूँ और आज अपने पज से इस्तिफा देती हूँ ताकि आगे से कोई गलत काम ना हो पाए अब वैसला आप सब के हाथ में है कि आप हमें क्या सजा देना चाहते हैं स्रीमा जी की बाते सुनकर ठाकुर सहब के जहरे का रंग उड़ जाता है और वो शर्म से मू नीचा करके वहाँ से जले जाते हैं और पज से इस्तिफा दे कर ही सही स्रीमा जी अपने आप में आत्म विश्वास मैसूस करती है